आज की जो करेले की recipe है ना, वो एकदम Instant है और इस recipe के साथ आपको करेले के पूरे गुण मिलने वाले हैं, क्योंकि ना तो हम इसे घंटों धूप में रखेंगे और ना ही इसे Fry करेंगे। जैसे ही फ्रेश लेकर के कट करके हम इसे बनाना शुरू कर देंगे। और सबसे अच्छी बात है कि ना तो ये कड़वे होते हैं और टेस्ट तो इतना बढ़िया आता है ना कि आप हमेशा यही recipe बनाना पसंद करेंगे। और बहुत जल्दी भी बन जाते हैं और बहुत आसान है इनको बनाना। तो चलिए recipe देख लेते हैं। So hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं आरती एंड I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम करेले की इतनी बढ़िया recipe बनाने वाले हैं ना, तो यहाँ पे मैंने फ्रेश करेले लिए हैं, उनको कोई भी पील वगैरह नहीं करना है, बस अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद उनको अच्छे से पोंछ लीजिए और उनको इस तरह से हम काट लेंगे। चौड़ाई आप देख सकते हैं कि जिस तरह से हम पटेटोज़ के चिप्स काटते हैं ना, उसी तरह से हम गोल गोल इनको काट लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, इतनी ही चौड़ाई रखनी है। लेकिन कुछ एक करेले होते हैं ना जिनके बीच में थोड़े सख्त से बीज आते हैं, तो वो बीज जो है वो हमने निकाल देने हैं। वैसे कोशिश करें जो कच्चे वाले करेले होते हैं ना, बिना ज़्यादा जो पके हुए हो ना हो, जिनके बीच में जो सख्त बीज है वो ना हो, वो वाले लें। लेकिन अगर पर चांस बीच में कोई बीज है तो बीज निकाल देंगे, बाकी के करेले हम एज it is he use करेंगे। उसके बाद दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है। यहाँ से पाँच से छः चम्मच हम सरसों का तेल ले लेंगे। आप नॉर्मल कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं। उसके बाद तेल के गर्म होते ही यहाँ पे एक बड़ा चम्मच जीरा ऐड कर देंगे। बिल्कुल सिंपल से मसाले इस recipe में यूज़ होते हैं। बस जीरे के क्रैकल होते ही हमने जो यहाँ पे अपने करेले जो है काट के रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे। तो सारे करेले हम इसमें ऐड कर देंगे। करेले ऐड करने के बाद हमने फ्लेम को जो है मीडियम टू हाई रखना है, लो नहीं रखना है, ताकि जो करेले हैं हमारे अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं। बस अभी तक जीरे वाले तेल में ही हमने अच्छे से इसको सौटे करना है। इस प्रोसेस में कम से कम सात से दस मिनट लग जाएंगे आपको। मैंने यहाँ पे आधा किलो करेले लिए हैं तो उसे पकने में कम से कम आठ मिनट लगे थे। आपकी क्वांटिटी के हिसाब से टाइमिंग जो है कम ज़्यादा हो सकती है। धीरे धीरे जो है करेले का कलर चेंज होना शुरू हो गया है। आप देख सकते हैं साइड्स में से ये हल्के हल्के से पकने शुरू हो गए हैं। इनका कलर जो है बहुत अच्छा सा क्रिस्पी आने लग गया है। तो अप्रॉक्सीमेटली आठ से दस मिनट के बाद हमारे करेले कुछ इस तरह से पक गए हैं। ऑलमोस्ट ये एट्टी परसेंट पक चुके हैं। आप देख सकते हैं जब आपके एट्टी परसेंट करारे हो चुके हो ना करेले, और आप चाहे तो हाथ में भी इसको थोड़ा सा मसल के देख सकते हैं कि अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं ना। ये अंदर से बिल्कुल पक जाते हैं, अंदर से सॉफ्ट हो जाते हैं और बाहर से बहुत अच्छा सा क्रिस्पी सा क्रंच रहता है इसमें। तो इसी तरह से हमने इसको करना है, क्योंकि ऐसा जब हमने इसको हाई टू मीडियम फ्लेम पे हमने जब पकाया ना, तो ऐसे में अंदर से तो पक गए वो, लेकिन बाहर से एक अच्छा क्रंच आ गया है। तो अभी देख सकते हैं ये देखने में कुछ इस तरह से लग रहे हैं। जब ये इस स्टेज पे आ जाएंगे तो उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज।
प्याज यहाँ पे मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं जिनको लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया है। आप प्याज की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन इसमें प्याज जो है वो हल्का हल्का हम कच्चा ही रखेंगे तो बहुत अच्छा क्रंच देता है वो करेले के साथ में। और साथ में प्याज के साथ में ही यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं जिनको रफली सा चॉप करके उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। फ्लेम को इस टाइम भी हमने मीडियम टू हाई ही रखना है। तो बस अच्छे से इनको हम पका लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, एक हल्का सा क्रंच रखेंगे टमाटर और प्याज में और बाद में हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक का ध्यान रखिएगा, नमक हम बिल्कुल एंड में ही ऐड करेंगे। अगर आप पहले ही ऐड कर देंगे ना नमक तो हमारे जो करेले हैं या प्याज या टमाटर है ना वो सॉफ्ट हो जाएँगे, लेकिन हमने इनको सॉफ्ट नहीं करना है, एक हल्का सा क्रंच देना है। तो यहाँ पे मैंने सिंपल से कुछ और मसाले भी ऐड किए हैं, जैसे कि दो चम्मच मैंने धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी ऐड की है और साथ ही में इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी हम ऐड कर देंगे। चाट मसाला इसमें बहुत अच्छा चटपटा सा फ्लेवर देता है, तो चाट मसाला इसमें ज़रूर ऐड करें। साथ ही मैं एक चम्मच यहाँ पे मैं गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। मसाले ऐड करते हुए फ्लेम को हम लो ही रखेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुछ इमली ली है, आधा कप के करीब। आप अपनी करेले की क्वांटिटी के हिसाब से ले सकते हैं। इसमें थोड़ा सा गुनगुना पानी ऐड करके इसको 10 से 15 मिनट के लिए हमने रख देना है साइड पे और बाद में इसकी गुठलियाँ निकाल के इसका जो पेस्ट है वो हम अपने करेले में ऐड कर देंगे। इमली का पेस्ट आपको बिल्कुल लास्ट में डालना है, जब हमारे करेले जो है बिल्कुल 99% पक चुके होंगे। पेस्ट को डालने के बाद हमें इसे एक से दो मिनट के लिए ही पकाना है। इमली का जो पेस्ट है ना, इस सब्जी को बहुत अच्छी बाइंडिंग और एक ग्रेवी देता है और साथ ही में जो इसका खट्टापन है ना, वो हल्का फुल्का जो इसका कड़वाहट रह गई है ना करेले की, वो भी बिल्कुल ख़त्म कर देता है। ट्रस्ट मी, ये बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस मुझे कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर recipe पसंद आए ना तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और इस तरह की डेली वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बने हुए बेल आइकन को ज़रूर भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना कर सके। वीडियो को देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना टोटली फ्री है। और food रिलेटेड और भी फोटोज़ और छोटी-छोटी क्लिपिंग के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं।